दोस्तों, आप सभी ने एलसीडी, led, qled, OLED सुना होगा, लेकिन क्या आपने qned सुना है? ये टेक्नोलॉजी सुन के आपको थोड़ा सा कुछ नया लग रहा होगा। जी हाँ दोस्तों, ये एकदम नई और एकदम गर्मा गर्म और फ्रेश टेक्नोलॉजी है जो LG ने अनाउंस कर दी है उनके प्रेस रिलीज में। और आज के वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे भाई क्या है qned technology और इस साल के LG के जो tv सीरीज है बहुत ही बढ़िया और धमाकेदार होने वाले। तो वीडियो को स्टार्ट टू एंड जरूर देखना और सारे पॉइंट्स को कवर करूंगा अच्छे से। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टनटना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. So let's get started. दोस्तों बात कुछ ऐसी है कि LG 2021 में जो सेस करके एक इवेंट होता है जिसका फुल फॉर्म होता है कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक शो, 2021 में जो 11 जनवरी को होने वाला है, वहां पे इस साल की tv को प्रेजेंट करने वाला है। और वहां पे उसने पहले ही ये इवेंट होने के पहले उन्होंने प्रेस रिलीज में ये बता दिया है कि उनकी जो tv है वो qned technology के साथ आ रही है। और सवाल ये उठता है कि ये टेक्नोलॉजी है क्या? तो ये टेक्नोलॉजी बेसिकली, पहले इसका मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ इसका फुल फॉर्म। इसका फुल फॉर्म होता है Q for quantum, N for nanocell, E for emitting और D for diode. ये फुल फॉर्म हो गया qned का। और सवाल अब ये उठता है कि भाई इसका मतलब क्या है, ये टेक्नोलॉजी खास करने वाली क्या है? तो यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी बेसिकली ले रही काम में quantum dot technology plus nanocell technology, जो अपने आप में एक यूनिक और बहुत ही बढ़िया टेक्नोलॉजी है, स्पेशली tv के मामले में, जो बहुत ही डिस्प्ले और व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत ही तगड़ा बना देती है ये टेक्नोलॉजी। और ये दोनों टेक्नोलॉजी को जोड़कर जो टेक्नोलॉजी बनती है उसका नाम है qned। और LG की tv में आपको 2021 की जो भी tv आने वाली है सभी में आपको ये टेक्नोलॉजी देखने मिलने वाली है, क्योंकि क्वांटम डॉट और नैनो सेल के साथ यहाँ पे एलईडीज का भी यूज किया जा रहा है, जहां पे जो ब्राइटनेस और, और जो कॉन्ट्रास्ट और कलर होने वाले बहुत ही बढ़िया होने वाले हैं। और आपको जो डीप ब्लैक्स और जो व्हाइट स्क्रीन में जो ब्राइटनेस देखने मिलने वाली है बहुत ही बढ़िया देखने मिलने वाली है। और यहाँ पे आपको लोकल डिमिंग और 2500 diming zones भी देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे जो पीक ब्राइटनेस होने वाली है, एग्जैक्ट वैल्यू कंपनी ने LG वाले ने अनाउंस नहीं किया है, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे 2500 टू 3000 निट्स की ब्राइटनेस निट्स होने वाली है। और साथ ही साथ कॉन्ट्रास्ट रेशियो का जो वैल्यू है उन्होंने खुद अनाउंस किया है। तो यहाँ पे 1 मिलियन रेस टू 1 का कॉन्ट्रास्ट रेशियो, ओ my God, मतलब ये सुन के ही ऐसा लग रहा है कि कितनी बढ़िया ही इसकी पिक्चर क्वालिटी होने वाली है। तो यहाँ पे ये टेक्नोलॉजी मार्केट में लग रहा है इस साल कुछ धमाका जरूर करेगी, मुझे तो ऐसा ही वाइब्स आने शुरू हो गए हैं। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें कुछ और खास फीचर्स के बारे में इस tv में, तो यहाँ पे टोटल आपको 10 मॉडल देखने मिलने वाले, जो शुरू होंगे 43 से 43 का मुझे डाउट लग रहा है, 43 से शुरू हो सकता है या फिर 55 से शुरू होगा और जाएगा वो 86 इंच तक। तो यहाँ पे इतने सारे वेरिएंट्स आपको देखने मिलने वाले हैं इस सीरीज में। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे जो डिस्प्ले है 120 हर्ट्ज का होने वाला है। 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले का मतलब है कि यहाँ पे गेमिंग का तो बहुत ही बढ़िया इस्तेमाल होगा, धमाके से गेमिंग करोगे और फुल एंजॉय करोगे। इसी के साथ ही साथ वेरिएबल रिफ्रेश रेट और ऑटो लो लेटेंसी मोड का भी सपोर्ट आपको देखने मिलने वाला है। तो इनपुट लैग बहुत ही कम होने वाला है। तो ओवरऑल गेमिंग के लिए भी बहुत ही बढ़िया tv होने वाली है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आपको HDMI 2.1 अगर मिल गया तब तो भाई सोने पे सुहागा हो जाएगा, तब तो मतलब मजा ही आ जाएगा। तो अभी ये चीज कंफर्म नहीं है, ये मैं अज्यूम कर रहा हूं कि शायद हो सकता है, क्योंकि LG के ओलेड और नैनोसेल के जो हायर वर्जन्स होते हैं, हायर टॉप एंड मॉडल, उसमें आपको HDMI 2.1 का पोर्ट दिया जाता है। तो यहाँ पे आप इस tv में वो भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। और जैसा मैंने बताया कि यहाँ पे इस टेक्नोलॉजी में आपको mini एलईडीज देखने को मिलने वाली है, जहाँ पे जो एलईडीज का काउंट है वो 30,000 के आसपास का है। और यहाँ पे जो एक led की साइज होती है 0.2 mm की है, तो यहाँ पे एलईडीज इतने ज्यादा है कि जो ब्लैक सीन्स और डार्क सीन्स में बहुत ही बढ़िया आपको एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और अगर आप सोच रहे हो कि ये tv का रेजोल्यूशन क्या हो सकता है, 4K होगा, फुल HD होगा, क्या होने वाला है, तो यहाँ पे मैं बता दूं रेजोल्यूशन के मामले में भी LG ने एक लेवल हट के ही सोचा है। यहाँ पे आपको 4K के साथ ही साथ आपको 8K रेजोल्यूशन की भी tv देखने को मिलने वाली है। तो यहाँ पे आप ये tv सीरीज के साथ आप एक चीज तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ही बढ़िया ब्लैक्स देखने को मिलने वाले, क्योंकि यहाँ पे इतने सारे mini एलईडीज लगाए गए हैं। इसी के साथ ही साथ HDR कंटेंट का भी फुल ऑन आप मजा ले सकते हो, एकदम एंजॉय करने वाले हो। साथ ही साथ गेमिंग का भी एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया होने वाला है। तो यहाँ पे ओवरऑल एक जो ये न्यू टेक्नोलॉजी है कुछ ही खास और धमाल करने वाली है 2021 में। तो क्या आप लोग एक्साइटेड हो इस tv के लिए, मुझे जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में। अगर ये वीडियो कोई भी ढंग से हेल्पफुल लगा है, कोई भी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है, तो एक लाइक ठोक देना। लाइक करने से बहुत ही बढ़िया हमें मोटिवेशन मिलता है अगला वीडियो बनाने के लिए। इसी के साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मजा तो तब आएगा जब इस tv को हम लोग आपके सामने लाइव रिव्यू करेंगे और आपको अनबायस्ड रिव्यू आपके सामने तो मैं हमेशा देता ही हूं। तो बस इसी के साथ आप वीडियो को खत्म करते हैं और मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। तो till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.